वेलकम टू बागो इंदम, इस इस ओर क्लास फर्स, चैप्टर नमबर सेवंटीन, स्पैल वेल, स्पैल वेल के चैप्टर में हम इसली पड़े हैं ताकि स्पैलिंग करेक्ट कर सके, पहले हमने वर्ड और लेटर सीखे थे, अब नेक्स है स्पैल वेल में, कुशी नमबर फर् northeast जालीं कंपलीट होगी नेक्स डाइगम हमें और लेंज के स्पैलिंग कंपलीट करना है, Hoeken, जालीं के स्पैलिंग कंपलीट करना है, A लिक लिखावाइं, A लिक ना है, G और E लिखावाइं, जिएसे और students, अलेफन की स्पेलिग एलेफन की स्पेलिंग दिखाए रहा है यह एलेफन की स्पेलिंग इलि खाए हो यह फिर से SPLcs O लिखना है और N लिखा हुआ है, तो यह L I O N लाइन की spelling हो चाहेगी next जैसे कि हमें डाइग्राम में दिखाई दे रहा है यह आइसक्रीम है, आइसक्रीम की spelling को complete करेंगे, I लिखा हुआ है, C E लिखेंगे, फिर से C लिखा हुआ है R, E, A लिखना है फिर M लिखा हुआ है ठीक है नाव नैस जैसा कि डाइगराम में दिखाई दे रहा है This is a pencil तो pencil की spelling को अपन फूरा fill up करेंगे P लिखा हुआ है E लिखेंगे N लिखेंगे फिर C फिर I और L लिखा हुआ है फिर जैसा कि डाइगराम में दिखाई दे रहा है This is a aeroplane तो aeroplane की spelling कोप्रीट करेंगे A लिखा हुआ है E लिखेंगे R लिखा हुआ है O fill up करेंगे P लिखा हुआ है P लिखेंगे L, A, N और E लिखा हुआ है तो aeroplane की spelling कोप्रीट हुआगी Next है mango जैसा कि डाइगराम में दिखाई दे रहा है mango mango की spelling कोप्रीट करेंगे M, A, N, G, O लिखा हुआ है Next डाइगराम में जैसे की दिखाई दे रहा है hockey तो H लिखाई है O, C, K लिखेंगे इसमें फिर के, E, Y लिखाई है hockey की spelling कोप्रीट हुआगी Next डाइगराम के अंदर जैसे की football दिखाई दे रहा है तो F लिखाई है double O फिर T लिखाई है B फिर A फिलफ करेंगे और double L लिखाई है Next डाइगराम दिखाई दे रहा है तो D लिखाई है double E फिलफ करेंगे और R लिखाई है तो यह कंप्रीट हो जाएगा, थैंक्यू फूर्ट वाच विटिंग्स, वेलकम तू बाल गोविंदम, इस इस वो क्लास फर्स, चेप्टर नमबर एटीन, सेल्फ इंट्रोड़क्शन, जब भी हम किसी से भी मिलते हैं, और हमें सेल्फ इंट्रोड़क्शन देना होता है, तो सबसे पहले, first of all हम करते हैं, greetings, greetings में, good morning, good afternoon, good evening, तो अब चेप्टर नमबर 18 में अपन इसको और अच्छे से समझेंगे, first question है, what is your name, तो यह मैं imagination पे इसके answer दे रही हूँ, और आपको अपना name fill up करना है, ठीके, अपनी details fill up करनी है, what is your name, तो my name is, जैसे मैंने example लिया एक, वानी स्वामी, आप यहाँ अपना नाम लिखोगे, my name is, जो भी आपका नाम है, वो पूरा कास्ट के साथ completely लिखोगे, second number, what is your father's name, तो मैंने जैसे की example दिया, my father's name is Mr. Rohit स्वामी, पूरा कास्ट के साथ, mister लगा के, अपने father का नाम complete आपको लिखना है, ठीके, third number, what is your mother's name, तो my mother's name is, Mrs. करके, आपको अपनी मदर का नाम पूरा, जैसे की मैंने example में समझाया है, Mrs. स्वीमा स्वामी लिखा है, आप अपनी मदर का नाम, Mrs. पूरा अपनी ममी का नाम लिखके, कास्ट के साथ, उसको complete लिखोगे, फिर, question number four, are you a boy or a girl, तो आपको इसमें देखना है, are you a boy or girl, तो आपको बताना है, I am a girl, अगर boy हो, तो आपको लिखना है, I am a boy, next, how old are you, how old are you, अना, तुम कितने साल के हो, तो I am seven years old, यह आपको लिखना है, next, in which school do you study, तो आपको लिखना है, I study in Val Govindam school, ठीके, next, which is your favorite subject, आपको अपना यहाँ, favorite subject बताना है, जैसे कि, मैंने तो example दिया है, English का, आप अपना यहाँ पर कोई भी favorite subject, जैसे Hindi, Mals, EBS, कुछ भी लिख सकते हो, my favorite subject is English, next, which is your favorite color, my favorite color is pink, this is only example, pink color मैंने लिखा है, आप यहाँ, black, blue, yellow, जो भी आपका favorite color है, उसका नाम यहाँ लिख सकते है, next, what are your hobbies, मतलब की, तुमारी hobbies क्या है, ना, कि तुम्ही क्या पसंद है, hobbies मतलब की, तो my hobbies are dancing and singing, आपकी, अगर कोई और hobbies देसे painting करना बसन दे, तो आप hobbies में लिख सकते है, thank you for watching it,